Hi friends, welcome back to Education India. तो आज हम बात करेंगे राम मंदिर के बारे में, जिसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही बड़ा फैसला दे दिया है और राम मंदिर को लेकर बहुत ही बड़ा तगड़ा जवाब भी दे दिया है, जिससे हिंदू समुदाय और मुस्लिम संगठन के बीच बहुत ही बड़ी बहस भी छिड़ चुकी है। तो अभी हम बताएँगे आपको कि क्या राम मंदिर को लेकर अब बड़ा फैसला दिया है और अब पूरे देश में राम मंदिर कब बनने जा रहा है सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद। तो पूरी की पूरी अभी आपको जानकारी देंगे सुप्रीम कोर्ट के बारे में, इसलिए आप ये वीडियो पूरा का पूरा देखते रहिए ताकि आपको जो एक एक जानकारी राम मंदिर की बिल्कुल सही और सटीक तरीके से मिले। लेकिन उससे पहले आपसे हमारी एक छोटी सी गुजारिश भी रहेगी कि यदि आप कोई भी जानकारी राम मंदिर या सुप्रीम कोर्ट की सबसे पहले प्राप्त करना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, जिसके लिए आपको वीडियो के नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, आपको उसको दबाना है और जैसे आप उस सब्सक्राइब बटन को दबाएँगे तो पास ही में आएगा एक घंटी का निशान, उसको भी आपको जरूर दबाना है ताकि आपको ऐसी राम मंदिर और सुप्रीम कोर्ट की हर एक जानकारी सबसे पहले मिले। और साथ ही में जो है आप इस वीडियो को लाइक और शेयर भी अवश्य करिए ताकि आपका सपोर्ट इस वीडियो को मिले और ये वीडियो जो है आपके सभी भाइयों बहनों मित्रों के पास पहुंच जाए ताकि उनको भी राम मंदिर की जानकारी मिले और उनको भी पता चले कि सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही बड़ा फैसला दे दिया है राम मंदिर को लेकर और राम मंदिर के पक्ष में। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि क्या बड़ा फैसला देखने को मिला है और क्या कहा है सुप्रीम कोर्ट ने। तो सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही बड़ा तगड़े जवाब के साथ ही बहुत ही बड़ा फैसला दिया है राम मंदिर को लेकर और राम विवाद को लेकर। आपको बताएं तो श्री राम विवाद पर आज उन्नीसवें दिन सुनवाई चली और यहां पर मुस्लिम पक्ष ने अपना जो है यहां पर दलीलें रखा, लेकिन इस दलीलों को फिर से नकारा गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। तो किस प्रकार से नकारा गया है और किस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा फैसला दिया है, चलिए अभी आपको बता देते हैं। तो अयोध्या मामला यहां पर बहुत ही ज्यादा पेचीदा होता जा रहा है और उस पर मुस्लिम पक्ष की तरफ से बड़े बोल भी आए हैं। उन्होंने बताया कि हिंदुओं को पूजा करने की अनुमति दी गई थी, लेकिन यहां पर एक बहुत ही बड़ी बात भी कही है राजिन धवन ने, जो कि यहां पे एक बहुत ही बड़े खुलासे के रूप में सामने आई है सुप्रीम कोर्ट में आज। तो अयोध्या मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में बुधवार को उन्नीसवें दिन की सुनवाई चली, जिसमें मुस्लिम पक्ष की तरफ से यहां पे राजिन धवन की ओर से बहस शुरू की गई। राजिन धवन ने बताया कि इकबाल अंसारी के बेटे हाशिम पर एक बहुत ही बड़ा हमला हुआ है और वह भी इन मामले में याचिका करता है और धवन ने बताया कि अंसारी को पुलिस ने हमलावर से बचाया। धवन ने बताया कि हम सुरक्षा बढ़ाने की मांग नहीं करें, जो सुरक्षा मिली है उसमें हमला ये कैसे हो रहा है, किस तरह की सुरक्षा है, यह धवन ने बताया है। और कहा है कि इकबाल अंसारी मेरे दरवाजे सभी के लिए खुले हुए हैं, मेरे वहां सभी का स्वागत होता है। तो ये बड़ी बात कही गई है यहाँ पर धवन की तरफ से, जो कि मुस्लिम पक्ष की तरफ से वकील है, और इसी से उन्होंने शुरुआत की आज की बड़ी दलीलों की। तो अब क्या बड़ी दलीलें रखी और क्या बड़े-बड़े मामले के खुलासे किए हैं राम मंदिर को लेकर, चलिए अभी आपको बता देते हैं। और अभी आपको ये भी बता देते हैं कि यहाँ पर राम मंदिर भी कब बनने जा रहा है पूरे देश में। तो राजीव धवन ने यह बताया है कि उन्नीस सौ अठारह सौ अट्ठावन से पहले के सभी गजेटियर पर कोर्ट को भरोसा नहीं कर सकता है। अठारह सौ अट्ठावन से पहले के गजेटियर जो है ईस्ट इंडिया कंपनी ने तैयार किए थे। सभी गजेटियर एक विशेष तरीके से विवादों के लिए जमा किए गए थे। यानी कि राम मंदिर को लेकर ये बहुत ही बड़ी बात यहाँ पर राजीव धवन ने खोली है सबके सामने, जिनमें उन्होंने बताया है कि यहाँ पर जो गजेटियर तैयार किए गए थे वह सभी के सभी ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से तैयार किए गए थे और हम उन पर विश्वास नहीं कर सकते हैं, भरोसा नहीं कर सकते हैं। तो यह बहुत ही बड़ी पहली दलील रखी गई जिसमें उन्होंने बता दिया है कि राम मंदिर की भूमि ये नहीं है, यह भूमि है बाबरी मस्जिद की, यानी कि मुस्लिम पक्ष की तरफ से, बाबरी मस्जिद की तरफ से पहली दलील राजीव धवन ने रखी है। लेकिन यहाँ पर यह बहुत ही बड़े प्रमाणों पर आधारित नहीं रही और इसी कारण यह दलील काफी ठोस भी नहीं रखी दिखी यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने। और दूसरी बड़ी दलील भी उन्होंने रखी है, अब वो क्या दलील रखी है चलिए वो भी आपको बता दे। तो धवन ने अपनी दूसरी दलील में कहा कि हिंदुओं को पूजा करने की अनुमति दी गई थी, लेकिन टाइटल मुसलमानों के साथ था। हिंदू पूजा करना चाहते थे लेकिन मुसलमानों ने उन्हें अनुमति दी, लेकिन टाइटल हमेशा मुसलमानों के साथ था। और ये बड़ी बात उन्होंने कही है और ये आज की बहुत ही बड़ी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से यहाँ पर देखने को मिली है दलील मुस्लिम पक्ष की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में। तो बहुत ही बड़ी यहाँ पे ये आज की बड़ी दलील देखने को मिली है और यहाँ पर इसी को लेकर बहुत ही बड़ा सवाल भी सुप्रीम कोर्ट ने पूछ लिया था यहाँ पर, लेकिन इसका जवाब कहा जाए तो फिर से राजीव धवन के पास स्पष्ट रूप से नहीं देखने को मिला। फिर राजीव धवन ने कहा कि मैं पहले कह चुका हूं कि देवता के अधिकार सीमित है। अठारह सौ पिचासी में सेवेट ने यहां पर दायर किया, लेकिन उपाधित्व का जो है दावा नहीं किया गया। जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने कहा कि सेवेट का अधिकार देवता के प्रबंधन के बारे में, लेकिन देवता का अधिकार अल्पविकसित है। उन्होंने बताया कि धवन ने यहाँ पर अठारह सौ पिचासी में बताया कि सेबेट ने याचिका दाखिल की, लेकिन कब्जा को चुनौती नहीं दी गई। उन्होंने कहा कि आधुनिक एंग्लो मुस्लिम कानून के साथ हमको चलना होगा, हम यह नहीं कह सकते कि वह अच्छे लोग थे या फिर यहाँ पे बुरे। तो इस पर भी जस्टिस बोबडे ने बड़ी बात कही है। क्या बड़ी बात कही है आपको वह बताते हैं। और इस पर एक बहुत ही बड़ी यहाँ पर कहा जाए तो राम मंदिर के पक्ष में यहाँ पे जाता हुआ जस्टिस बोबडे का बोल रहा है।
तो यहाँ पर उन्होंने बताया कि यहाँ कुरानिक कानून मस्जिद पर लागू नहीं होगा। धवन ने कहा है कि कुरानिक कानून को भारतीय कानून ने माना है, आप कुरानिक कानून की अनदेखी नहीं कर सकते। ये बात यहाँ पर देखने को मिली है राम मंदिर के पक्ष में और उन्होंने कहा है कि कुरानिक कानून मस्जिद पर लागू ही नहीं होता है। ये बड़ा फैसला जो बेवड़े का देखने को मिला है, जस्टिस का देखने को मिला है, वह राम मंदिर के पक्ष में कहा जाए तो देखने को मिला है, क्योंकि इस फैसले में जो बड़ी बात हुई है वह कुरान को लेकर हुई है और उसमें बताया है कि कुरानिक मामले पर का जो है मस्जिद लागू नहीं होती है। ये बात यहाँ पर बहुत ही बड़ी रही है जो कि राम मंदिर के पक्ष में देखने को मिली है आज। तो इस पर धवन ने अपनी दलील रखी, लेकिन यहाँ पर उन्होंने यही कहा कि कुरानिक मामले लागू होते हैं यहाँ पर मस्जिद पर भी, ये बात उन्होंने कही है, लेकिन इस पर उन्होंने कोई बड़ा सबूत भी नहीं दिया कोर्ट को। और फिर अपनी दूसरी दलील रखनी शुरू कर दी, आगे की दलीलें रखनी शुरू कर दी, यानी कि यहाँ पर भी सब साहब जो है बात नहीं कह पाए राजिन धवन और यहाँ पर भी फंस चुके थे राजिन धवन। तो यहाँ पर राजिन धवन की तरफ से एक ऐसी दलील रखी गई जिससे यहाँ पर वह खुद ही फंस गए और उनको यहाँ पर बहुत ही बड़ा जवाब देना पड़ रहा है। यहाँ पर बहुत ही बड़ा, यहाँ पर कहा जाए तो उनकी दलील को उन पर ही भारी पड़ रहा है। क्या दलील देखने को मिली है आपको बता देते हैं। तो राजिन धवन की तरफ से दलील आई कि हम निर्मोही अखाड़े को सेवेट के अधिकार को नहीं छीने, तो इस पर यहाँ पर यह दलील उन पर भारी पड़ी। तो इस पर पूछा गया जस्टिस भूषण की तरफ से कि यहाँ पर इसका मतलब है कि आप स्वीकार करें कि वह बाहरी आंगन में प्रार्थना करें। तो, तो यहाँ पर राम मंदिर को लेकर फिर से एक बहुत ही बड़ा सवाल पूछ लिया गया है जस्टिस की तरफ से, और यह सवाल पूछा गया है जस्टिस भूषण की तरफ से, जो कि पूछा गया है राजिन धवन की तरफ को, जो कि है मुस्लिम पक्ष के वकील, और उनसे पूछा गया है कि इसका मतलब है कि आप स्वीकार कर रहे हैं कि वह बाहरी आंगन में प्रार्थना करें। तो इस प्रकार से यहाँ पर यह राम मंदिर को लेकर एक बहुत ही बड़ा सवाल आज भी पूछा गया। और इसके बाद में उन्होंने कहा है कि उन अठारह सौ पिचासी में उन्होंने अंदरूनी हिस्से पर बात की है और पूजा के अधिकार की बात कही है। सेबेटशिप उनकी न्यायिक स्थिति है। निर्मोही अखाड़ा प्रबंधन अधिकारियों की मांग कर रहा है, वह प्रबंधन अधिकारियों के हकदार है, लेकिन बाहरी आंगन में क्या था और पूजा कहाँ की जा रही थी इसका फैसला होना अभी बाकी है। ये तो इन्होंने अपनी दलील रखी फिर से, यानी कि फिर जब सवाल बड़ा पूछा गया तो यहाँ पर दलील भी रखी गई जो है राजिन धवन की तरफ से। इसके बाद उन्होंने कहा कि सुन्नी वक्फ बोर्ड के वकील यहाँ पे जो है मामले में पक्ष मुस्लिम पक्षकार इकबाल अंसारी पर हुए हमले पर कोर्ट का ध्यान दिलाया। उन्होंने कहा कि मैं नहीं जानता कि इस मामले की जांच कराए जाने की जरूरत है या नहीं, लेकिन इस घटना पर कोर्ट की सामान्य टिप्पणी भी मायने रखती है। तो ये बड़ी बात कही है राजिन धवन ने, और उन्होंने सुरक्षा को लेकर कहा है कि आप थोड़ी सी सुरक्षा बढ़ाए यहाँ पर इकबाल अंसारी की। तो इस प्रकार से यह आज की सुनवाई देखने को मिली है सुप्रीम कोर्ट की, जिसमें यहाँ पर तीन बड़े सवाल पूछे गए और वह सवाल थे राम मंदिर के पक्ष में और पूर्णतः कहा जाए तो बड़े सवालों में घिरे हुए नजर आए यहाँ पर राजिन धवन, जो कि मुस्लिम पक्ष के वकील है, मुस्लिम पक्षकार है। तो इस प्रकार से यह रहा आज का बहुत ही बड़ा फैसला राम मंदिर के पक्ष का और बहुत ही कम फैसला देखने को मिला फिर से यहाँ पर मुस्लिम पक्ष में, और अधिकतर जो यहाँ पर बड़ा फैसला आया है वह राम मंदिर की तरफ आया है। तो इस प्रकार से यह थी पूरी की पूरी राम मंदिर को लेकर बड़ी जानकारी और राम मंदिर को लेकर बड़ा फैसला। तो यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो, राम मंदिर को लेकर बड़ी खबर अच्छी लगी हो, तो आप वीडियो को जो है लाइक शेयर जरूर जरूर करिए और साथ ही में जो है आप हमारे चैनल को भी जरूर जरूर सब्सक्राइब करिए ताकि आपको राम मंदिर से जुड़ी आगे भी जानकारी सबसे पहले मिल जाए और वह भी सबसे पहले। तो इसलिए बस नहीं था, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।